आज के वीडियो में मैं धनकी देवी लक्ष्मी को कैसे अट्रेक्ट करें और ऐसी क्या गलतियां हैं जो डेली आप करते हैं उनको ना करें जिससे मालक्ष्मी आपके उपर महर्बान हो जाए ये वीडियो में बताने वाली हूँ तो हाई एवरिवन माई नेम इस डॉक्टर रूमा श्री मेरे चनल में आपका बहुत स्वागत हैं मेरे जो व्यूवर्स हैं सब्सक्राइबर हैं वो सदा खुश हाल रहें और संपनता को प्राप्त करते रहें ये मैं उनको आशिरवात देती हूँ मेरा नाम डॉक्टर रूम जिससे कि सबसे पहले मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं द्यानिक जीवन में मनुश्य बहुत सारी गलतियां करता है जो धनकी देवी को रुष्ट कर देती हैं उसमें से एक है साफ सफाई का अभाव जिस घर में गंदगी रहती है वहां मा लक्ष्मी नहीं आती हैं मा लक्ष्मी बहार से ही निकल जाती है और उस घर में गरीबी व्याप्त हो जाती है तो आपको चाहिए कि शनीवार और अमावस्य के दिन आप साफ सफाई का बहुत ध्यान रखें शुक्रवार के दिन की जोद जलाएं जिससे मा लक्षमी प्रसन होती है और देशी गुलाब का फूल भी मा लक्षमी को अर्पित करें कमल का पुष्प अर्पित करें तो बहुत ही अतियत्तम है इसके अलावा सबसे बड़ी गलती होती है ये फटावा नोट आप देख रहे हैं फटावा नोट अपने घर में नहीं रखना चाहिए आपको जरा से लालच में ये टेप चिपका के काम में नहीं लेना चाहिए क्योंकि कई लोग ऐसा करते हैं टेप चिपका देते हैं जो की विजीवल नहीं होती है कई बार कई लोग नहीं देख पाते हैं कई लोग तो ले ले लेते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, आप बता के देवें, कि मैंने नोट को जोड के दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप बिना बताए किसी को, मतलब चुना लगाते हैं, तो ये गलत बात है, तो ऐसा कभी न करें, ऐसी हरकत करने वालों के घर, मा लक्षमी का वास कभ ज़न्दगी नहीं रखनी है, और कपूर की टिक्या, फ्राइडे फ्राइडे अवश्य जलानी है, ये देख रहे हैं, ब्लैक टर्मूलिन है, ये नजर बाधा से बचाता है, टोक से बचाता है आपके घर में, कोई भी नेगेटिव एनरजी नहीं आने देता, तो इसको या अपनी तिजोरी में रखें तो आपको बहुत फायदा होगा, और एक अपनी तिजोरी में भी रख सकते हैं, एक मुख्य द्वार पे भी रख सकते हैं, ये फायदे मन ही साबित होगा, ऐसा करने से आपके घर में धन धाने के भंडार भरे रहेंगे, और आपके घर में बहुत पैसा आएगा, सफाई शनीवार को करें, बहुत फायदा होगा, और सारा कच्रा शनीवार के दिन घर से बाहर निकाल दिये, और अमावस्या के दिन भी सफाई करना बहुत ही अच्छा होता है, तो अमावस्या के दिन अडार तंत्र अपनाएं, अडार तंत्र ऐसे इस मा लक्षमी की क्रपा पाने के लिए श्री सुक्त का पार्ट बहुत ही ज़्यादा उत्तम है और श्री सुक्त का डेली पार्ट करना चाहिए कनकधारा यंत्र की पूजा भी डेली करनी चाहिए और कनकधारा मंत्र का भी जाप करना चाहिए कनकधारा सूक्त या कनकधारा मंत्र बहुत सी किताबों में मिलता है आप वहां से पढ़ सकते हैं या आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं घर के बाहर बिल्ब पत्र का पौधा लगाने से भी मालक्ष्मी उस घर में वास करती है मा लक्षमी को विल्व पत्र का पौधा बहुत प्रिये है इसका वर्णन श्री सुक्त में भी बहुत आयत से मतलब किया गया है डायमन पहनने से भी मा लक्षमी की क्रपा आप पर बरसती है क्योंकि शुक्र का रत्न मा लक्षमी को बहुत प्रिये है शुक्र देव को भी बहुत प्रिये है शुक्र देव भौतिकता के कारक हैं और संपन्यता देते हैं जो उनको ध्याता है पिंक कलर के कपड़े फ्राइडे को पहनने चाहिए इस से भी मालक्ष्मी की क्रपा आप पर बनती है साफ सुत्रे कपड़े पहनने वाले पर मालक्ष्मी की क्रपा हमेशा बनती है सफेद रंग की टी-शर्ट पहनने वाले पूरुष पर मालक्ष्मी क्रपा करती है क्योंकि सफेद रंग शुक्र को प्रिये है हमेशा सुगंधित पदार्थों का प्रयोग करना चाहिए ऐसा करने से भी मालक्ष्मी की क्रपा आप पर बरसती है और आप माला माल बनते हैं और आपके घर में बहुत पैसा आता है तो कुल मिला के डस्ट बिन साफ रखें टॉयलेट साफ रखें अपना और घर तो साफ आपको रखना ही है हर हालत में तो हर हालत में मालक्ष्मी की क्रपा आप पर बरसेगी और मालक्ष्मी आप पर मुदित होंगी मालक्ष्मी विश्नु भगवान की अर्धांगिनी है और जिस घर में विश्नु भगवान की पूजा होती है पीले पुश्पों को लगाया जाता है, पीले पुश्पों का हार या माला खुद भी पहने, तो आपको फायदा होने लगता है, आप पर ब्रसपती देव की विक्रपा भी होने लगती है, नया नोट लेवें और उस पर हल्दी से सात्या बनाएं, तो विश्णु भगवान औ अर्पित किया जाता है, उस घर में संपनता का वास हमेशा रहता है, पीले मिठाई या पीले लड़ू का भोग भगवान विश्णु को अवश्य ही लगाना चाहिए, इसी प्रकार से शुक्र देव की और मालक्ष्मी की क्रपा पाने के लिए आपको सफेद बर्फी का या स साबित होगा, आपके लिए जरा सा भी यूसफुल रहा हो वीडियो मेरा, तो आप लाइक जरूर किया किजिए, आपके लाइक से मोर्जे मोटिवेशन मिलता है, और शेयर जरूर किया किजिए, क्या पता मेरे द्वारा जो जानकरी आपको मिलती है, वो किसी का भला कर दे, और हमें पुन्य मिल जाए, और आपको और मुझे उनकी दुआ मिल जाए, तो शेयर जरूर किया किजिए, कमेंट सेक्शन में आकर जै मातादी, जै श्री राम या ओम नमस्षिवाय जैसे पवित्र शब्दों का जैकारा अवश्य लगाया किजिए, मेरे घर की पित्रों औ और आपके घर की पित्रों को मैं प्रणाम करती हूँ, और उनका आशिरवात पाने की इच्छुक हूँ, तो आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ, परामर्श लेने के लिए, डिस्क्रिप्शन में इमेल आईडी के थूँ, आप डॉक्टर उमा श्री से संपर कर सकते है मेरे हजबन लामा फेरा करते हैं, रेकी हीलर हैं और एंजल हिलिंग भी करते हैं, ये काम वो डिस्टेंस में करते हैं, डिस्टेंस हिलिंग करते हैं, तो लामा फेरा भी करते हैं और बहुत अच्छे गुरू से उन्होंने दिख्शा ली है, तो आप जरूर संपर करिए, इ एक छोटी सी सला आपके पूरे जीवन को परिवर्टि कर सकती है, खुशाल बना सकती है आपको. तो अगर आप जोतिश्य समास्या का समाधान चाहते हैं, मतलब जनम पत्री से संबंदित solution चाहते हैं, पामिस्टी से संबंदित solution चाहते हैं, या वास्तु दोष अगर आपके घर में है और उसको दोष को दूर करना चाहते हैं, या वास्तु दोष चेक कराने चाहते हैं कि है आज का वीडियो में समाप करती हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद